बल्ड कप 2030 का फैनल हो गई वविस्थवारी इन दो टीमों के बीच खेला जाएगा बल्ड कप का फैनल मुकाबला बीसी सी आई के पूर चैन करता ने वताया उनका नाम दोस्तों आपको बताद की बीसी सी आई बल्ड कप 2030 के फैनल की रेस दिल्चस्प हो चुकी है तीन टीम है भारत, सौताफरीका और अच्टेलिया ने बिसकप 2030 के फैनल का टिकेट काट लिया है दोस्तों अब कौन सी एक ऐसी टीम है जो सेमी फैनल में पहुचेगी इसका हर किसी को बेसबरी से इंतजार है सभी टीमों के बीच लिग इस्टेट के मैचों का अंत होने बाला है और अगले सब्ते तक सेमी फैनल की चाल टीमों का नाम हर किसी के सामने आ जाएगा दोस्तों बिसकप 2030 के सेमी फैनल का पहला मैच 15 नॉमबर को मुंबई में खेला जाएगा जबकि दूसरा सेमी फैनल मैच 16 नॉमबर को कोलकाता में खेला जाएगा इन दो मैचों के बीच हासिल करने वाली टीम फैनल में इंडरी कर लेगी दोस्तों जो टीम इन दो मैचों में जीतेगी वह है फैनल का टिकेट उसके नाम हो जाएगा दोस्तों नेरंदर मोधी इस्टेडियम में बिस्फ कब 2030 का खेताबी मुकावला खेला जाएगा जिसको लेकर अभी से हरे दिग्जों के बीच भविस्वारी का खेल सुरू हो चुका है हाल ही में पूर BCCI के चैन करता चेतन सर्मा ने उन दो टीमों का नाम बताया है जिनके बीच बिस्फ कब 2030 का फैनल मैच खेला जाएगा आपको बताते की वर्ल्ड कब 2030 के फैनल मैच को लेकर की बड़ी भविस्वारी दरासल BCCI के पूर चैन करता चेतन सर्मा ने हाल ही में इंडिया टीवी ने से बातचीत करते हुए एक बड़ी भविस्वारी की है चेतन सर्मा ने उन दो टीमों के नाम बताया है जो लगता है कि वर्ल्ड कब 2030 के फैनल में एक दूसरे के खिलाब खेलती हुई नजर आ सकती है आपको बता दे कि उन्होंने कहा कि मेरे नुसान न्यूजी लेंड चौथी टीम होगी जो सेमी फैनल में पिरवेश करेगी क्योंकि उनके उन्हें सिर्फ स्री लंका को हराना है और जिस तरह से इस विस्व कब में उन्होंने खेल दिखाया है ऐसे में माना जा रहा है कि वो आसानी से स्री लंका पर जीत हासिल कर सकती है अगर भी जीते हैं तो उस पाकिस्तान के लिए नेट रन रेट समी करनल में आ जाएगा और उनके लिए इंगलेंड के खिलाब बड़ी जीत हासिल करना आसान नहीं होगा भहीं उन्होंने कहा कि भारत और अश्टेलिया के पहले टीम बनी है वहीं दूसरी और अश्टेलिया टीम ने अफगानितान को करा कर सेमी फैनल का टिकेट कटाया है सौथ अफरीका की टीम सेमी फैनल में पहले ही पहुंच चुकी है तो दोस्तों आपको बताने कि इस बार फैनल का मुकाबला यानि बी सी सी आई चेतन सर्म के भविस्वारी के अनुसार वहीं उन्होंने कहा कि भारत और अश्टेलिया के बीच बिस्व कब 2030 का फैनल मुकाबला खेला जा सकता है तो दोस्तों आपको क्या लगता है इस पार फैनल मुकाबला कौन तुझे दो टीमों के बीच खेला जाएका नीचे कमेंट बॉक्स मे अपने राय अबस लिखें वीडियो लाइक करें शेयर करें रोज आना ऐसे ही इंट्रेस्टिक वीडियो देखने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब करने थैंक्स पूर बचिंग